इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में आज पहला मुकाबला खेला जाने वाला है दोस्तों, और आज बड़े बड़े प्लेयर्स इंडिया की तरफ से बाहर हैं। रोहित शर्मा, विराट कोहली, इसके अलावा कुलदीप यादव, हार्दिक पांड्या आपको आज रेस्ट में दिखेंगे, खेलते हुए नहीं दिखेंगे। यहाँ से ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करूँ तो स्टीव स्मिथ, पैट कमिंस और ग्लेन मैक्सवेल दोस्तों आज आपको खेलते हुए दिखेंगे। हालांकि ग्लेन मैक्सवेल आज अवेलेबल नहीं है, लेकिन दोस्तों आने वाले टाइम पे अब ये प्लेयर आते हुए आपको दिख जाएंगे। तो बहुत ही शानदार स्टार्ट होने वाली है इस मैच की दोस्तों। हालांकि इंडिया की तरफ से अपने को स्टार प्लेयर नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन दोस्तों कुछ नए नए प्लेयर्स हैं जो कि आज अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं और वापस से बैक कर रहे हैं। रविचंद्रन अश्विन आएंगे, श्रेयस अय्यर आएंगे दोस्तों, इसके अलावा मोहम्मद शमी आपको खेलते हुए दिखेंगे। तो इंडिया की टीम की तरफ से भी काफ़ी सारे नए नए प्लेयरों को मौका मिलने वाला है। ईशान किशन आपको बैटिंग में ओपन करते हुए दिखेंगे शुभमन गिल के साथ। इसके अलावा दोस्तों और भी अपडेट्स हैं जिसके वॉशिंगटन सुंदर भी आपको देखेंगे आज खेलते हुए। स्पेंसर जॉनसन जो है उनका आज डेब्यू मैच हो सकता है। तो आज का जो मैच रहने वाला है अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, स्पेशली ग्रैंड लीग खेलने वालों के लिए दोस्तों। तो इस वीडियो में आपको grand league point of view से और small league point of view से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा। वीडियो को मिस मत करिएगा, बहुत ही काम का वीडियो है आप लोगों के लिए रहने वाला है। इसके अलावा दोस्तों एंड में तीन ग्रैंड लीग की टीम भी शेयर करूंगा और स्मॉल लीग में अपन क्या टीम क्रिएट कर सकते हैं वो भी अपन डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, स्किप बिल्कुल मत करना। पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन मोहाली में मैच खेलना जा, खेला जाने वाला है। यहाँ पर पेसर्स को अच्छी मदद मिलती है स्पिनरों को कंपैरिजन में दोस्तों, और एक एवरेज विकेट है यहाँ पर आ, मतलब मीडियम बैट्समैन बॉलर दोनों को मदद मिलती है, बट पेसर्स थोड़ा सा एडवांटेज ज़्यादा लेके जाते हैं और बैट्समैन भी अच्छा कर जाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर ये चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है, कौन से प्लेयर के क्या स्टेट्स है वो भी अपन देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों इंडिया टीम की तरफ से बात करें तो ईशान किशन का फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है और लोकेश राहुल भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। तो ये दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं आज के मैच में। स्पेशली दोस्तों अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो डिफरेंशियल रहेंगे ईशान किशन। सिलेक्शन आप देखो काफ़ी कम है, छत्तीस परसेंट लोगों ने लिया है, बट ये ओपन कर रहे हैं और एक लंबी नॉक खेल सकते हैं क्योंकि दोस्तों परफॉर्मेंस अच्छा आ रहा है इनकी तरफ से और रिसेंटली फॉर्म भी बेहतरीन चल रहा है इनका। इसके अलावा लोकेश राहुल भी अच्छे टच में और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे और विकेट कीपिंग मोस्टली आपको लोकेश राहुल ही करते हुए दिखेंगे दोस्तों। इसके अलावा अपन दोनों के अलावा यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में आ जाए तो शुभमन गिल काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और इनको दोस्तों अभी पच्चीस परसेंट लोगों ने कैप्टन बना रखा है अपनी टीमों में और पिचासी छियासी परसेंट लोगों की टीमों में आपको दिख रहे हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं grand league point of view से भी और small league point of view से भी। हालांकि पिछले जो हेड टू हेड हुआ था दोस्तों उसमें इंडिया की तरफ से कुछ बहुत ऐसे प्लेयर रहे थे जिनकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं रही थी। और श्रेयस अय्यर की बात करूँ तो लास्ट इन्होंने जो हेड टू हेड खेला था उसमें अट्ठासी रन की नॉक खेली थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और इंपॉर्टेंट स्टेट्स है ये, इसलिए मैंने आपको बताया क्योंकि मात्र अट्ठारह परसेंट लोगों ने लिया हुआ है और ये आज के मैच में अपने लिए ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकते हैं। ग्रैंड लीग खेल रहा है तो जरूर इनको ट्राई कर लेना दोस्तों। सूर्य कुमार यादव ने पिछले जो सीरीज खेली गई थी दो हज़ार तेईस में तीन odi मैचेस की, उन तीनों मैचों में दोस्तों जीरो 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 पे आउट हुए थे। तो इनका जो हेड टू हेड का रिकॉर्ड है बहुत ही ज़्यादा बुरा आता है और इनसे बुरा रिकॉर्ड मेरे ख्याल से किसी प्लेयर का होगा आ, किसी भी टीम के अगेंस्ट दोस्तों। तो हेड टू हेड में बहुत बुरा रिकॉर्ड रखते हैं ये, और odi में इनकी परफॉर्मेंस देखोगे तो इतनी अच्छी नहीं रहती है। odi में मैक्सिमम मैचेस में फ्लॉप ही गए हैं दोस्तों ये। तो इनको आप कम टीमों में ट्राई कर सकते हो, but GL point of view से ज़रूर लेके चलिएगा। ये मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों आपको हाँ टू डाउन पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे दोस्तों। और श्रेयस अय्यर आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगे, तो इनका बैटिंग पोजीशन काफ़ी अच्छा है। श्रेयस अय्यर को आज के मैच में जरूर ट्राई कर लेना, स्पेशली ग्रैंड लीग में कैप्टन भी आप इनको बना सकते हो। शुभमन गिल की बात करूँ दोस्तों तो ये तो खैर हालांकि अच्छे पिक हैं ही, इनको अपन बिल्कुल लेके चलेंगे। अब यहाँ पर अपन आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, तो रविंद्र जडेजा आपको दिखेंगे दोस्तों। जडेजा का हेड टू हेड में इतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है और वेन्यू पे भी ठीक ठाक ही रिकॉर्ड है दोस्तों। रविचंद्रन अश्विन के साथ भी सेम चीज़ है और वाशिंगटन सुंदर भी दोस्तों रिसेंटली ठीक ही कर रहे हैं, इनके ओवर्स वगैरह बहुत कम होते हैं। तो यहाँ पर तीन स्पिनर है और इस वेन्यू पे स्पिनरों को ऑलरेडी इतनी मदद नहीं है, तो यहाँ पर इन बॉलरों के ओवर्स डिवाइड हो सकते हैं, स्पेशली वाशिंगटन सुंदर के दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे जडेजा अच्छे प्लेयर है, रविचंद्रन अश्विन अच्छे हैं, बैटिंग में ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिएगा, बट बॉलिंग में आपको पॉइंट दिला सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इनका भी सिलेक्शन देखोगे तो अश्विन डिफरेंशियल रहेंगे grand league point of view से और रविंद्र जडेजा थोड़े सेफ रहेंगे small league point of view से। तो यहाँ पर रविचंद्रन अश्विन को आप ग्रैंड लीग में प्रीफर कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में आ जाए तो सिराज दोस्तों काफ़ी अच्छे फॉर्म में और लास्ट स्क्रीन की जो परफॉर्मेंस रही है उस कारण से इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है। आप देख सकते हो बुमराह से भी ज़्यादा लोगों ने इनको प्रीफर कर रखा है और कैप्टनसी में भी सेम सिनेरियो, सिराज को काफ़ी लोगों ने कैप्टन भी बना रखा है। हालांकि दोस्तों रिकॉर्ड अगर आप देखोगे तो जसप्रीत बुमराह के हेड टू हेड में काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड है और वेन्यू पे भी बहुत अच्छे रिकॉर्ड रखते हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। सामी ने भी दो मैच खेले इस वेन्यू पे जिसमें इनको चार विकेट मिले, बट अगर रिसेंट फॉर्म देखोगे तो इतना कुछ खास फॉर्म इनका नहीं चल रहा है दोस्तों। सामी डिफरेंशियल रहेंगे, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो और ये दोनों सेफ रहेंगे, इनको स्मॉल लीग में लेके चल सकते हो, प्लस ग्रैंड लीग में इनको आप कैप्टनसी दे सकते हो, कैप्टन के लिए दोनों शानदार ऑप्शन रहने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अपन इन बॉलर्सों के बारे में बात कर ली। यहाँ पर शार्दुल के चांस है कि इनको भी मौका मिल सकता है और सामी या सिराज की जगह पे ये आपको खेलते हुए दिख सकते हैं दोस्तों। ठीक है, शार्दुल के खेलने की पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम है, बट अगर खेलें तो अच्छे पिक है, बैटिंग बॉलिंग दोनों में परफॉर्मेंस देके जा सकते हैं और इनका सिलेक्शन काफ़ी नीचे रहने वाला है, तो grand league point of view से अच्छे पिक रहेंगे। ऑस्ट्रेलिया की तरफ आ जाएं दोस्तों तो इनकी तरफ से आपको wicket keeping batsman Alex Carey के रूप में दिखेंगे और काफ़ी अच्छे प्लेयर है। एक रिसेंटली परफॉर्मेंस बहुत अच्छी खेल के भी आ रहे हैं दोस्तों, तो अच्छे फॉर्म में आप इनको ट्राई कर सकते हो। ये और भी डिफरेंशियल पिक रहेंगे क्योंकि इनका सिलेक्शन बाकी दो से कम है दोस्तों। ठीक है, और थोड़े से रिस्की भी रहेंगे तो स्मॉल लीग में तो नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग में कुछ टीमों में आप इनको ट्राई कर सकते हो क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है तो ये अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। सो अगर ऐसी कोई सी टीम बना रहे हो जिसमें आप David Warner, Mitch Marsh, Steve Smith इन पर रिस्क लेने का सोच रहे हो तो उस कंडीशन में आप एलेक्स कैरे को अपनी टीमों में लेके चल सकते हो दोस्तों। यहाँ पर देखोगे तो मिच मार्श रिसेंटली दोस्तों बैटिंग में अच्छा कर रहे हैं, लेकिन इतना कुछ खास बड़ी नॉक नहीं खेल पा रहे हैं। स्टार्ट तो अच्छा मिल रहा है लेकिन बड़ी नॉक में बिल्ट नहीं कर पा रहे हैं और विकेट अपना जल्दी गंवा रहे हैं। लेकिन दोस्तों हेड टू हेड में बहुत ही शानदार रिकॉर्ड रखते हैं, ये 89 का इनका औसत रहा है, तो ध्यान रखना इंपॉर्टेंट प्लेयर है और कैप्टन लायक प्लेयर है दोस्तों ये। डेविड वार्नर का भी काफ़ी अच्छा फॉर्म चल रहा है, इंपॉर्टेंट है। और स्टीव स्मिथ दोस्तों, स्टीव स्मिथ का 57 का औसत है, डेविड वार्नर का इक्यावन का औसत है, मार्नस लाबुशेन के भी अच्छे रिकॉर्ड है। तो ये चारों जो बैट्समैन रहने वाले हैं, इन चारों की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही है इंडिया के अगेंस्ट दोस्तों। तो ये चारों के चारों इंपॉर्टेंट रहेंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से।
स्पेशली मिच मार्श और यहाँ पर वार्नर और स्टीव स्मिथ। स्टीव स्मिथ तो काफ़ी लंबे समय बाद बाद वापस आ रहे हैं और पिछला जो हेड टू हेड होता है उसमें जीरो करके आ रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको आप कैप्टनसी भी दे सकते हो और grand league point of view से इनको ज़रूर कैप्टन बनाइएगा दोस्तों। यहाँ पर वार्नर भी अच्छे पिक हैं और रिसेंट फॉर्म देखोगे तो वार्नर का भी काफ़ी अच्छा फॉर्म आ चुका है दोस्तों, वापस से फॉर्म में आ चुके हैं। मानस लाबुशेन ने भी रिसेंटली अच्छी परफॉर्मेंस दी है, तो ये चारों के चारों इंपॉर्टेंट रहेंगे और बैटिंग फ्रेंडली टीम बना रहे हो तो इन चारों को आप लेके चल सकते हो। यहाँ पर दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल पहले मैच में अनेबल नहीं है, यानी कि आज के दिन ही ये पहुँचेंगे और आज ही पहुँच रहे हैं, तो आज खेलना इनके लिए पॉसिबल नहीं रहेगा। सो ये नेक्स्ट मैच से आपको खेलते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। और विराट कोहली, रोहित शर्मा और कुलदीप यादव, हार्दिक पांड्या, ये स्टार्ट के दो मैचों को मिस करेंगे, उसके बाद ही आपको खेलते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखोगे कैमरून ग्रीन दोस्तों, तो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेते हैं, लेकिन थोड़ा सा आ, मतलब बैटिंग ऑर्डर तो काफ़ी नीचे है इनका, और बॉलिंग में दोस्तों इनके ओवर्स डिवाइड हो सकते हैं। हालांकि ज़्यादा डिवाइड नहीं होंगे क्योंकि ज़्यादा बॉलिंग ऑप्शन इस टीम के पास अभी नहीं है। छः बॉलिंग ऑप्शन के साथ उतरेगी तो इनके ओवर डिवाइड होंगे, सात से आठ ओवर आपको करते हुए दिख सकते हैं। मार्कस स्टोइनिस रिसेंटली बॉलिंग में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, बैटिंग में दोस्तों ठीक ठाक परफॉर्मेंस है और हालांकि बैटिंग ऑर्डर इनका काफ़ी नीचे भी है और बॉलिंग में ज़रूर अच्छा करके आ रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो grand league point of view से। ये दोनों जीएल के लिए कैप्टन लायक प्लेयर हैं, क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर ऑस्ट्रेलिया का कॉलेप्स होगा तो आपको बैटिंग में भी कंट्रीब्यूट करते हुए दिखेंगे और बॉलिंग में भी परफॉर्मेंस दे जाएंगे दोस्तों। यहाँ पर पैट कमिंस की बात करूँ तो ये बहुत ही अच्छे रिकॉर्ड रखते हैं दोस्तों हेड टू हेड में। पिछला जो इन्होंने हेड टू हेड खेला था उसमें पाँच विकेट निकाले थे, तो ध्यान रखना एक हेड टू हेड में इनके नाम पे इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है, तो ये डेफिनेटली अच्छे पिक रहने वाले हेड टू हेड या फिर शायद वेन्यू में इनका ये स्टेट्स दोस्तों पाँच विकेट के, तो अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, कैप्टन लायक प्लेयर है, मात्र चालीस ही परसेंट लोगों की टीमों में ये है, ठीक है। तो आप समझ सकते हो कि इस मैच में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, कैप्टन जरूर ट्राई करना पैट कमिंस को। इसके अलावा जाम्पा को मात्र बारह परसेंट लोगों ने लिया, हालांकि वैल्यू पे इतना इनको मदद नहीं मिलने वाली और इतने कोई खास रिकॉर्ड भी नहीं है इस वेन्यू पे, बट हेड टू हेड में ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रखते हैं। हेजलवुड की बात करूँ, इनका भी अट्ठाईस परसेंट सिलेक्शन है, ओपन प्लस डेथ के बॉलर है, बिल्कुल ट्राई करना इंपॉर्टेंट है। और ग्रैंड लीग में एक आध टीम में कैप्टन भी आप इनको बना सकते हो। यहाँ पर या तो तनवीर सांगा खेलेंगे, इनकी खेलने की पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम है। जॉनसन स्पेंसर आज खेल सकते हैं, अभी इनका सिलेक्शन एक परसेंट से भी नीचे है दोस्तों, अगर ये खेलें ज़रूर ट्राई कर लेना क्योंकि odi में इनका ये डेब्यू मैच रहने वाला है और डेब्यू वाला प्लेयर ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, तो आपको ध्यान में रखना है। स्पेंसर जॉनसन को बीस टीम बना रहे हो तो एक टीम में कैप्टन ज़रूर बना देना दोस्तों, भले ही ज़्यादा टीमों में ट्राई मत करना, लेकिन एक आध टीम ऐसे ज़रूर बना देना जिसमें आप इनको कैप्टनसी दे रहे हो। यहाँ पर दोस्तों अपन ने दोनों टीमों के प्लेयरों के बारे में बात कर ली, कौन कौन से का आप क्या क्या कर सकते हो grand league point of view से भी और स्मॉल लीग पॉइंट ऑफ व्यू से। मेरी टीम देख लो, मैंने क्या तीन टीम क्रिएट करी है। पहली जो टीम है दोस्तों वो बनाई है इनफॉर्म प्लेयरों को लेकर और जिनके अच्छे रिकॉर्ड है हेड में उनको ध्यान में रखते हुए। इस टीम में दोस्तों आप एक चीज़ देखोगे कि बैटिंग आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, बैट्समैन फेवर बनाई है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर क्या कर रखा है, ऑस्ट्रेलिया के फेवर में टीम कर रखी है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर कम लिए हैं, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है ऑस्ट्रेलिया की साइड से ही बनाया दोस्तों।
लोकेश राहुल टीम में है, ईशान किशन टीम में है, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर हैं, इसके अलावा रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, यहाँ से जाम्पा और पैट कमिंस टीम में है। कैप्टन जो बनाए हैं मिच मार्श को बनाया है और वाइस कैप्टन बनाया है स्टीव स्मिथ को। सत्तावन का औसत रखते हैं ये हेड टू हेड में और ये रखते हैं एट्टी नाइन का औसत दोस्तों। तो इन प्लेयरों को मैंने कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दी है। तो ये मेरी पहले नंबर की ग्रैंड लीग टीम है जो कि दोस्तों थोड़ा सा आप ऑस्ट्रेलिया के फेवर में झुका सकते हो, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से इन दो प्लेयरों के रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे रहे हैं। दूसरी grand league team bowling friendly है, प्लस जो प्लेयरों के अच्छे रिकॉर्ड है उनको मैंने यहाँ पर विशेष रूप से ध्यान रखा है, स्पेशली पैट कमिंस का। इन्होंने हेड टू हेड में पाँच विकेट निकाले, ये मेरी टीम में सीधे सीधे कैप्टन बन गए। प्लस एक चीज़ ध्यान रखना, बॉलिंग फ्रेंडली टीम है, अगर टॉप ऑर्डर बैट्समैन आउट होंगे तो पैट कमिंस है जो बैटिंग भी कर सकते हैं, मार्कस स्टोइनिस बैटिंग कर सकते हैं, एडम जाम्पा भी थोड़ा बहुत रन कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ से एकमात्र बैट्समैन रखा है स्टीव स्मिथ को। लोकेश राहुल है, रविंद्र जडेजा है, सामी है, बुमराह है और सिराज है। स्पेंसर जॉनसन का डेब्यू मैच रहेगा तो इस टीम में ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। और जॉश हेज़लवुड ओपन और डेथ के बॉलर है तो इनको भी मैं लेके चला हूँ। यहाँ पर आप चाहो तो थोड़े बॉलर कम करके बैट्समैन को बढ़ा सकते हो, बट मेरे हिसाब से एक आध टीम ऐसे ज़रूर रखा करो जो बॉलर्सों को फेवर में करती हुई दोस्तों, क्योंकि बॉलर्स अगर एक विकेट भी ले जाता है तो आराम से तीस से चालीस पॉइंट दिला जाता है, और वही बैट्समैन को दोस्तों पच्चीस से तीस रन बनाने पड़ते हैं इतने पॉइंट दिलाने के लिए। तो यहाँ पर बॉलर्सों का ये लॉजिक रहता है और बॉलर ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे के जाते हैं मोस्टली मैचेस में। यहाँ पर देखोगे इंडिया के फेवरेट टीम बनाई है, यहाँ से इंडिया के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन शुभमन गिल, ईशान किशन बहुत ही अच्छे फॉर्म में, इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन और वन डाउन के श्रेयस अय्यर को रखा है। एलेक्स कैरी हैं, स्टीव स्मिथ है, मानस लाबुशेन हैं। यहाँ पर टॉप ऑर्डर के दो बैट्समैनों को मैंने हटाया है, वार्नर को हटाया है और मिच मार्श को रखा है, जो कि स्टार्ट तो ले रहे हैं लेकिन बड़ी नॉक नहीं खेल पा रहे हैं। तो इन दो बड़े प्लेयरों को ड्रॉप करके यहाँ पर मैंने मिडिल ऑर्डर के एलेक्स कैरी को, क्रिस ग्रीन को और मार्नस लाबुशेन को रख लिया है। पैट कमिंस मेरी तीनों जीएल टीम में, क्योंकि हेड टू हेड का रिकॉर्ड ध्यान में है मुझे और ये इंपॉर्टेंट मुझे आज के मैच में लग रहा है। बुमराह है, सिराज है और यहाँ पर डिफरेंशियल रखे हैं रविंद्र जडेजा की जगह पे रविचंद्रन अश्विन। तो यहाँ पर मेरे ये तीन टीम है। बाकी के अपडेट आपको Telegram चैनल पर मिलेंगे और Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। साथ ही साथ व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना, वो उसके भी लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ पर भी जुड़ सकते हो, उसमें भी मैं अपडेट देता रहता हूँ दोस्तों।